नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, ये जो तालाब हमने खाली कर रखा था, एक एकड़ का ये तालाब है। बाकी तो ये पूरी लैंड पाँच एकड़ में बनाया गया है तालाब, लेकिन इस एक एकड़ में हम लोग आईएमसी का स्टैंडर्ड सीड डालने वाले हैं आज। और इसका प्रिपरेशन मछली डालने से पहले मतलब कैसे किया गया है, इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं। और आपके सामने ही इसमें मछली भी डाली जाएगी और जो साइज़ रहेगा वो आप अपनी आंखों से देख पाएंगे। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के साथ और हम आपको बताते हैं। दोस्तों इसमें हमने पहले जैसे इसको सुखवाया था तो इसमें 40 केजी बुझा हुआ चूना जो है एक एकड़ के हिसाब से छिड़कवा दिया था, क्योंकि ये पुराना तालाब हो गया है हमारा, एक साल इसमें कल्चर हो गया है, तो ये दूसरी साल का है, मतलब इसके पहले तीन, ये तीन साल हो गया इसको मतलब, लेकिन ये जब सुखाया गया है ये दूसरे साल में सुखाया गया है और ये तीसरा कल्चर है, तो इसमें 40 केजी ही चूना हम लोग बुझा हुआ छिड़कवाए थे। उसके बाद दो ट्रॉली गोबर की खाद जो है डाल करके इसमें जो है पानी फिल किया गया है और उसके पानी भरने के 20 दिन 21 दिन बाद जो है आज बच्चा इसमें हम लोग छोड़ने वाले हैं, जो आप आंखों के सामने आप देख पा रहे हैं। इसी के जस्ट सटा हुआ तालाब है जिसमें बच्चे की स्टॉकिंग की है, तो वही बच्चा जो है बगल से ही आपको उठा के इसमें शिफ्ट करना है, जो कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। और ये 100 से 150 ग्राम का स्टैंडर्ड सीड आईएमसी कैटेगरी का बच्चा है, जिसको आप रोहू, कतला, ग्रास, कॉमन कार्प के रूप में आप जान पाएंगे। तो देखिए इसकी पूरी जो है काउंटिंग हो रही है अभी इसमें, क्योंकि ये बड़ा बच्चा है तो इसमें काउंटिंग करने में बड़ी आसानी होती है, तो इसको हम लोग तोलेंगे नहीं, काउंटिंग करके ही इसमें हम बच्चे को बड़े तालाब में शिफ्ट करेंगे। आप देख पा रहे होंगे कितना एक्टिव और हेल्दी बच्चा है। आप लोग भी जब अपने यहाँ बच्चा अगर स्टैंडर्ड साइज़ का रखे हुए हैं, क्योंकि ये बच्चा जो है ज़्यादा दूर तक जो है ट्रेवल करने में असमर्थ होता है, अगर ज़्यादा दूर इसको ट्रेवल कराएंगे तो ये मरने का खतरा इसको ज़्यादा बना रहता है। तो इसलिए ये ज़्यादा से ज़्यादा 100 किलोमीटर या बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा तो 150 किलोमीटर तक बहुत अच्छी तरीके से ये पहुंचाया जा सकता है। जो कि अगर आप लोग भी स्टैंडर्ड चीज़ अपना हैचरी में बना के आप रखते हो तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिट होता है Fish farming करने में, क्योंकि ये बच्चा अगर आप कहीं भी ख़रीदने जाएंगे तो ये बहुत महंगा पड़ता है, क्योंकि एक किलो में जो है वो ये जो है आठ बच्चे सात बच्चे ही चढ़ पाएंगे, तो उस हिसाब से आपका ये बच्चा बहुत महंगा पड़ेगा। तो आप लोग अपना खुद का एक छोटा सा नर्सरी पाउंड बनाइए और उसमें बच्चे को जो है जीरा साइज़ का स्टॉक करिए और उसको बड़ा करके आप एक साल के लिए उसी में रख के एक साल जैसे हो जाएगा तो 100 ग्राम इसका बच्चे का साइज़ हो जाता है। तो उसको आप अपने बड़े तालाब में वन के जी दो के जी करने के लिए आप ग्रो आउट पाउंड में आप इसको आराम से शिफ्ट कर पाएंगे। तो ऐसे ही आप लोग जो है आराम से मछली पालन में फ़ायदा जो है ज़्यादा कमा सकते हैं।
और प्लीज़ दोस्तों, जो भाई लोग नए आए हों, जो वॉच कर रहे हो वीडियो को, जो सब्सक्राइब ना किए हों चैनल को, जो है सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही मछली पालन से जुड़ी हर एक जानकारी देते रहते हैं इस चैनल के माध्यम से आप सभी को। और वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कीजिएगा पसंद आए तो, और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। तो दो, दोस्तों देखिए, ये सामने ही आपकी छटाई हो रही है और इसकी काउंटिंग भी हो रही है। जो बगल में लगा है वो हापे के रूप में जाना जाता है और उसी हापे में हम लोग इसको रख करके बगल वाले तालाब में अभी हम इसको शिफ्ट कर देंगे, जो कि बहुत आसानी से हो जाता है। और दोस्तों इसके खाने का जो शेड्यूल रहेगा वो हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे कि इसको खाने में क्या-क्या देना है, ताकि हमारा ग्रोथ जो है सबसे सुपर हिट हो और सबसे जल्दी हो। और दोस्तों हमने कल जो है कैश ऑन डिलीवरी के माध्यम से बच्चे जो है मेरठ की धरती पे जो है हमने भिजवाया था, जहाँ की जिस बंदे ने हमसे वो मंगाया था, एक तो वो स्विच ऑफ कर लिया पहले तो फ़ोन, दूसरी बात जब उसके क्योंकि हमने उसका आधार कार्ड का बैक साइड का फ़ोटो मांगा था तो उसके आधार पे हम लोग उसके एड्रेस पे गए तो वो बंदा मिला, तो जो भी रेट तय हुआ था तो उसमें भी कम करने लगा। उसके बाद अच्छा हम लोग उसको भी कम कर दिए। तो दूसरी बात वो बोला कि जो है आज इसमें बच्चा डाल दीजिए और दो दिन बाद हम हमसे पेमेंट लीजिए। बताइए, कैश ऑन डिलीवरी भी हम बिना पैसे के जो है उनके वहाँ तक भेजे हुए थे बच्चा और उन्होंने नहीं लिया। तो इसमें अब हमारी गलती है या फिर उनकी, आप ये सब बताइए। तो इसीलिए जो है आप लोगों को बच्चा जो है कोई भी भेजने से डरता है, गलती एक लोग करता है और उसकी सज़ा जो है कई लोगों को भुगतना पड़ता है। तो इसीलिए जो है एडवांस पेमेंट तभी सब लोग मांगते हैं, क्योंकि जब बच्चा किसानों के पास पहुंच जाता था जाता है तो वो इधर उधर की बातें बहुत बनाने लगते हैं। तो प्लीज़ दोस्तों ऐसा मत करिए, नहीं तो हम भी जो है कैश ऑन डिलीवरी वाला जो सिस्टम है बच्चा भेज के जो है वहाँ आपके यहाँ पेमेंट लेते हैं, वो सिस्टम हम रद्द करते हैं। क्योंकि हम सोच रहे थे कि विश्वास पे ही ये दुनिया कायम है, लेकिन विश्वास तोड़ने वाले बहुत हैं हमको लगता है। ये तो फर्स्ट टाइम था जो ऐसा उन्होंने किया, हमारा पूरा गाड़ी फिर से वापस आया है और कम से कम उसमें बच्चे मरे होंगे, लगभग तीस उस हज़ार बच्चे मरे थे जो Pangaasous कैटेगरी के थे, जिसको प्यासी Pangaasous जासर बोला जाता है। तो मान लीजिए एक डेढ़ लाख रुपए का हमारा उन्होंने नुकसान करवाया है, कोई बात नहीं है। हम तीन राउंड में जो है इन ये कैटेगरी को कंटिन्यू रखेंगे जो कैश ऑन डिलीवरी है। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम होती है तो हम इसको बंद कर देंगे, तो फिर जो पेमेंट आप करेंगे तभी जो है बच्चा आप तक पहुंचेगा, चाहे वो बाई रोड हो चाहे बाई ट्रेन हो। फ़िलहाल आप लोग वीडियो को वॉच करिए और इन्जॉय करिए। तो ये देखिए, इसी माध्यम से हम सो हम लोग जो है थोड़ा थोड़ा बच्चा जो है आराम से बगल वाले तालाब में इसको आराम से शिफ्ट कर देते हैं, ताकि ये बच्चे आराम से कोई उसको चोटिल ना हो। उसकी वजह से ये छोटा सा हापा लेके जाली वाला, इसी में थोड़ा सा पाँच के जी, छः के जी, दस के जी तक करके जो है इसी तालाब में ऐसे ही छोड़ दिया जा रहा है।
तो दोस्तों, हमने जो आपको आप बीती अपना बताया, आप उसके बारे में कुछ कमेंट करना चाहें तो आप कमेंट करिए और हमको बताइए कि ये ऐसे किसानों के साथ क्या किया जाए कि जो है ये लोग कितना जो है गलत कर रहे हैं। तो दोस्तों, आप देख पा रहे हैं ये तालाब में ऐसे ही हम लोग इसको ट्रांसफ़र करते हुए जो है पूरे बच्चे को जो है डाल देंगे। और इस तालाब में जो एक एकड़ का पाउंड है, इस साइज़ का बच्चा जो है हम लोग पाँच हज़ार बच्चे रोहू, कतला, ग्रास, कॉमन कार्प के डाल रहे हैं आपकी आंखों के सामने, क्योंकि पाँच हज़ार से ज़्यादा इसमें बच्चे नहीं पड़ सकते, क्योंकि एक एकड़ का ही ये तालाब है। और देखते हैं कई लोग जो है इस साइज़ का बच्चा जो है ज़्यादा डाल देते हैं, लेकिन इतना नहीं डालना चाहिए आप लोगों को कि पाँच हज़ार से लाइन पाँच हज़ार बच्चों से उसका क्रॉस हो जाए। तो अगर ज़्यादा क्रॉस कराएंगे तो बच्चा जैसे दस हज़ार डाल दिए तो उसमें एफ सी आर जो उसके खाने का रेशियो है, फूड कंजप्शन रेशियो जो है वो गड़बड़ हो जाता है। वो खाना ज़्यादा खाएगी लेकिन ग्रोथ नहीं लेगी, तो उसमें जो है आपका खर्चा ज़्यादा बढ़ जाता है उस सिचुएशन में। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा और कमेंट कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन हो मछली पालन से रिलेटेड हमसे ज़रूर पूछिएगा और जैसा भी होता है आप बताइए। और जिन भाई लोगों को हमसे बच्चा चाहिए होगा वो हमें स्क्रीन के दिए गए नंबर पे हमसे आप संपर्क कर सकते हैं। हमारे पास सभी बच्चे अवेलेबल हैं, रोहू, कतला, नयन, ग्रास कार्प, जीरा साइज का, फिर Pangaasous का हो गया, Pangaas जासर जिसको बोलते हैं आप लोग, कमर्शियल मछली, वो भी अवेलेबल है। जितने लाइन का आप कहेंगे उतने लाइन का मिल जाएगा बड़े आराम से। आपके गंतव्य स्थान तक जहां आपका तालाब रहेगा वहां तक हम लोग डिलीवरी कर देते हैं बड़े आराम से। तो दोस्तों, यही था वीडियो। आपको वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। Bye bye, thank you.